लाइफ बहुत ज़्यादा बिजी हो गई है। बिजी स्केड्यूल की वजह से हम बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं, जैसे कि ओरल हाइजीन, जिसकी वजह से हमें दांतों और मसूड़ों से जुड़ी हुई बहुत सी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। आज उन्हीं प्रॉब्लम्स पर बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको सॉल्यूशंस बता सकें। गाइडेंस के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं naturopath doctor R S Dawas. Doctor Dawas, welcome to men's.
Thank you.
Dawas, अगर हम oral problems की बात करें तो कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं?
देखिए, ओरल प्रॉब्लम में सबसे पहले हमारे अंदर जो गंदगी जमा होती है वो पेट से शुरू होती है। हमारी अगर इंटेस्टाइन बिल्कुल क्लियर नहीं है तो उसका जो गंध आती है सांस के द्वारा या किसी तरह से भी, वो मुंह में आती है और मुंह के अंदर फिर मसूड़ों में या दांतों की जड़ों में या जीभ के ऊपर वो सेटल हो जाती है, तो उससे एक मुंह से विशेष प्रकार की दुर्गंध आना शुरू हो जाती है।
जी। हम्म।
तो
तो डॉक्टर साहब, जो मुंह से दुर्गंध आने की समस्या है, इसको हम सिर्फ साफ सफाई से ही लिंक करेंगे या फिर कुछ और भी वजह हो सकती है इसके पीछे?
नहीं, देखिए, एक तो हमारी एलिमेंट्री कैनाल की सफाई होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
दूसरा, मुंह का प्रॉपर सफाई रखना, जैसे टाइम टाइम से ब्रश करना, गरारे करना या ओरल सफाई रखना, ये एक विशेष उपलब्धि है हमारे लिए।
हम्म। जी। बिल्कुल, तो जैसा कि doctor दवास ने बताया कि अगर हम अपने मुंह की, अपने दांतों की, अपने मसूड़ों की सही से साफ सफाई नहीं करते हैं तो ऐसे में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम सामने आती है वो होती है मुंह से दुर्गंध आने की समस्या, यानी कि बैड smell आती है आपके मुंह से, जिसकी वजह से कई बार आपको शर्मिंदगी का सामना भी करना पड़ता है। doctor साहब, मसूड़ों की हमने यहाँ पर जैसा अभी बात की तो मसूड़ों से खून भी आने लगता है, क्या ये कोई बीमारी होती है?
मसूड़ों से खून आने का मतलब होता है कि दांतों में पायरिया हो जाना, जो vitamin c की कमी से होता है।
जी।
और जो vitamin c कम हो जाता है तो गम्स फूल जाते हैं, उनके अंदर ब्लड आता है, पस पड़ जाता है दांतों के रूट में, तो उससे खून आना शुरू हो जाता है, ब्लड आना शुरू हो जाता है।
हम्म। जी।
तो इसके लिए एक तो हमें vitamin c पूरी मात्रा में, यानी हमारी बॉडी की जो रिक्वायरमेंट होती है वो 50 एम जी पर डे की होती है।
हम्म।
तो हमें इस तरह का भोजन लेना चाहिए कि 50 एम जी या 100 एम जी हमें पर डे vitamin c भोजन से मिलता रहे, जिससे हमें समस्या न।
बिल्कुल, तो diet यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। जब हम अपने दांतों की, अपने मसूड़ों की सेहत की बात करते हैं तो यहाँ पर भी एक healthy diet जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाती है। जैसा कि doctor साहब ने कहा कि अगर आप अपनी diet में vitamin c पर्याप्त मात्रा में अगर नहीं लेते हैं तो ऐसे में आपको मसूड़ों से जुड़ी हुई बहुत सी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। आपके मसूड़ों से खून आने की समस्या जो है वो एक आम समस्या ऐसे में हो जाती है। हम दांतों की अगर बात करें तो अक्सर देखते हैं कि बहुत से लोगों के दांत पीले पड़ जाते हैं। गुटखा, तंबाकू खाना तो एक अलग बात है, लेकिन वो लोग जो तंबाकू का सेवन नहीं करते, गुटखे का सेवन नहीं करते, ऐसे लोगों के दांत भी पीले पड़ने लगते हैं, डिसकलर्ड होने लगते हैं दांत। क्यों?
देखिए, डिस्कलर होने का दो तीन कारण हैं। एक तो हम भोजन में पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम, vitamin c ये नहीं लेते हैं। दूसरा एक कारण होता है कि एलोपैथिक मेडिसिन जो हम बुखार में, जुकाम में ले लेते हैं, कुछ इनके साइड इफ़ेक्ट होते हैं कि जिनको लेते ही दांत पीले पड़ जाते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
तीसरा कारण होता है कि दांत में हमारे कोई बीमारी हो जाए, या जैसे मैंने पहले बताया कि इंडाइजेशन के कारण गैस बाहर आती है तो उससे दांतों डिसकलर हो जाते हैं, दांतों का कलर भी दूसरी तरह का हो जाता है। तो इसके लिए हमें बराबर इसकी सफाई रखनी चाहिए।
बिल्कुल।
तो सफाई रखने का मतलब होता है कि हम अंदर तक बॉडी की सफाई रखेंगे और उचित
और वो अंदर तक बॉडी की सफाई हम कैसे कर सकते हैं ये हम आपसे जानेंगे, लेकिन उससे पहले हेमंत से बात करते हैं। जी हेमंत, बताएं।
हाँ जी।
हेमंत, आप हमें हमारी ही आवाज़ सुना रहे हैं, प्लीज़ आप अपनी आवाज़ सुनाइए, सवाल पूछिए। टीवी सेट का वॉल्यूम कम कर लीजिए सबसे पहले।
पेट
जी हेमंत, सवाल पूछिए।
हेलो।
जी।
हाँ जी सर, मुझे ना दस पंद्रह साल से पेट खराब रहता है और भूख भूख नहीं लगती, ये सब समस्या है।
पेट खराब रहता है, पेट में दर्द रहता है,
पेट में दर्द, तो फ्रेश होने जाना और सुबह के टाइम थोड़ा दर्द रहता है और भूख नहीं लगती।
भूख नहीं लगती है, पेट में दर्द होता है और जैसा कह रहे हैं कि सुबह के वक्त प्रॉब्लम ज़्यादा होती है।
ज़्यादा होती है। तो इनके लिए प्राकृतिक चिकित्सा के दो तरीके हैं कि रात को जब सोएं तो कोल्ड पैक लगाएं पेट के चारों तरफ, पट्टी लपेट दें पेट के चारों तरफ, सूती पट्टी हो पानी में, ठंडे पानी में भीगी हुई, उसके ऊपर से गर्म पट्टी जो कंबल में बनती है या ऊनी होती है उसको लपेट कर सो जाएं।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म।
ये प्रतिदिन करें एक हफ्ते तक लगातार, तो इनकी कॉन्स्टिपेशन दूर हो जाएगी। और हो सकता है तो एक दिन छोड़कर एक दिन मिट्टी का पट्टी लगा लें पेट के ऊपर, तो इनका कब्ज दूर होगी, लीवर एक्टिवेट होगा और इनको भूख भी लगने लगेगी, पेट भी साफ रहेगा, कोई प्रॉब्लम इनको पेट के संबंधी नहीं रहेगी।
हम्म, हम्म।
एक दिन छोड़ के एक दिन मिट्टी की पट्टी, पीली मिट्टी पट्टी और डेली कोल्ड पैक पेट का, ये कर लें।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल, अब हम ओरल हाइजीन पर दोबारा से वापस लौट, लौटते हैं doctor साहब। अगर हम कैविटी की बात करें, जो दांतों में कैविटी और जो नॉर्मल हम भाषा में कहते हैं कि दांतों में कीड़ा लग गया है, क्यों ये प्रॉब्लम आती है?
देखिए, मैंने बताया कि जब हमारे शरीर में ये दांतों के अंदर, गम्स के बीच में, दांत के बीच में वो जमा हो जाता है फॉरबिड मैटर, तो वो सड़ता है और सड़ता है तो उसमें अनेक प्रकार के एसिड निकलते हैं। तो वो एसिड जो होते हैं वो एसिड हमारे इनेमल को गला देते हैं और वो वहाँ पर ब्लैक मार्क पड़ जाता है। तो उसी से फिर ठंडा पानी लगना, गर्म पानी लगना, ये समस्या शुरू हो जाती हैं और बोलते हैं कीड़ा लग गया या दांत में गड्ढा पड़ गया, इस तरह की समस्याएं हो जाती हैं। तो हमें इसकी सफाई के लिए प्रॉपर ब्रश करना चाहिए, या तो या नमक, सेंधा नमक लें और सरसों का तेल, ये हफ्ते में तीन दिन, एक दिन छोड़ के एक दिन रात को सोने से पहले करें और गर्म पानी से कुल्ला करके सोएं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये मतलब समस्याएं जो इनके जो हमारे साल्ट है, मिनरल्स है, उनकी पूर्ति हो जाएगी और ठंडा पानी भी नहीं लगेगा और कैविटी भी भर जाएगी।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर बात वहीं घूम फिर कर वापस आ रही है कि आपके दांतों की, मसूड़ों की साफ सफाई जो है वो बेहद इम्पॉर्टेंट हो जाती है। ओरल हाइजीन जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाती है। अक्सर हम इस चीज़ को नज़रअंदाज करते चले जाते हैं और जब हमें इस बात का एहसास होता है तो तब कहीं बहुत देर हो चुकी होती है, प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती हैं। तो ऐसे में ज़रूरी है कि वक्त रहते हम प्रॉब्लम्स को पहचानें और कोशिश यही रहनी चाहिए कि हम प्रॉब्लम्स को होने ही ना दें। ये हम बहुत आसानी से अचीव कर सकते हैं अगर हम एक प्रॉपर ओरल हाइजीन मेंटेन करते हैं। doctor साहब, दांत हिलने लगते हैं बहुत कम एज में। अगर हम एक एजड इंसान की बात करें तो वहाँ पर मतलब हम देखते हैं कि दांतों से जुड़ी हुई बहुत सी प्रॉब्लम्स आती हैं, दांत हिलने लगते हैं, दांत गिरने लगते हैं। लेकिन आजकल अगर हम यंगस्टर्स को देखें तो 25 साल की उम्र में, 30 साल की उम्र में दांत हिलने लगते हैं, दांतों में दर्द होने लगता है, क्यों?
देखिए, इसमें दो कारण हैं। मैंने बताया जब फॉरबिड मैटर जमा हो जाता है, टार्टर जमा हो जाता है, टार्टर बोलते हैं उसको मेडिकल लैंग्वेज में, वो मसूड़ों के बीच में और दांत के बीच में जमा हो जाता है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो जब बढ़ता चला जाता है तो गम्स की दूरी बढ़ा देता है दांत से, और वो फिर जब रूट तक इन्फेक्शन पहुंच जाता है तो दांत हिलने लगता है।
हम्म, हम्म। जी।
ऐसी कंडीशन में हमें टार्टर को दूर करना होता है, पहली बात।
जी।
दूसरी बात, कैल्शियम की सप्लाई पूरी देने के लिए हम ये क्या करते हैं, सीपी, सीपी होती है जो समुद्र में मिलती है, उसको जला लें और उसकी राख बना लें और उसको इतना माइक्रोनाइज कर लें पीस के, जैसे कपड़छन चूर्ण होता है, बहुत माइक्रोनाइज मैदे जैसा, और उसमें सरसों का तेल मिलाएं और दिन में दो बार उससे मसूड़ों की उसकी मालिश करें।
जी। जी। हम्म, हम्म। जी।
दांत हिलना भी बंद हो जाएंगे, दांतों की सफाई भी रहेगी और जो दांतों में कैल्शियम कम हो गया है कैल्शियम की पूर्ति होगी। इसके अलावा एक नेचुरल तरीका मैं बताता हूँ कि जब हम लिरिल पास करते हैं या स्टूल पास करते हैं, वो कंडीशन दो ऐसी होती हैं कि हमारे शरीर से वायु बाहर निकल रही होती है।
हम्म। जी। जी। जी।
तो लिरिल पास करते समय और स्टूल पास करते समय हम लोअर मैंडिबल के ऊपर अपर मैंडिबल को दबा के रख लेंगे और उसको प्रेस करेंगे।
जी, जी। हम्म, हम्म।
अगर इस और ये ध्यान रखेंगे कि ऊपर वाला मैंडल जरा सा आगे हो नीचे वाले मैंडल मैंडिबल से, तो उसको प्रेस करेंगे लिरिल पास करते समय और स्टूल पास करते समय।
हम्म, हम्म। जी, जी।
मैं समझता हूँ कितने दांत हिल रहे हों, गिरने वाले हों, अगर उसको एज फैक्टर नहीं है तो बहुत जल्दी दांत ये जम जाते हैं। मैं पचास साल के लोगों को भी दांत जमाते हुए मैंने इससे प्रैक्टिकल किया है सर।
बिल्कुल, और doctor साहब आपके पास तो नुस्खों का भंडार रहता है, हम उस उन नुस्खों के बारे में भी जानेंगे और जो दांतों दांतों से जुड़ी हुई और समस्याएं हैं उनमें कौन से नुस्खे काम करेंगे ये भी हम आपसे जानेंगे।
ये
लेकिन फिलहाल मेंस में रुकेंगे, लेंगे एक बहुत ही छोटा सा ब्रेक। आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए प्रज्ञा के साथ। doctor साहब ब्रेक से लौटे हैं, कमलेश हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी कमलेश जी कहें।
हाँ जी नमस्कार doctor साहब और नमस्ते।
नमस्कार।
जी नमस्कार, सवाल पूछिए, कैसे हैं आप?
ठीक है अभी दांत में प्रॉब्लम हो गया है।
जी।
छः सात साल पहले से ही विजडम टीथ में प्रॉब्लम रहा था।
जी, किस तरह की प्रॉब्लम है?
विजडम टीथ निकलवाने के बाद भी मसूड़े में दर्द रहता है।
ओके, विज़डम टूथ इन्होंने निकलवाया है अपना और उसके बाद इनको दर्द रहता है, क्या कर सकते हैं doctor साहब?
दांत में दर्द रहता है या जहाँ से निकला है वहाँ दर्द रहता है?
वहाँ पर दर्द रहता है। जी।
दर्द रहता है तो उसके लिए एक तो ये मेथी का पानी लेंगे, जैसे एक गिलास पानी लेंगे, दो चम्मच मेथी डालेंगे और उस पानी को बॉईल कर लेंगे और उसका कुल्ला करेंगे बार बार, दिन में दो बार, सुबह शाम। कुछ दिन करेंगे दांत का दर्द ठीक हो जाएगा और बाकी दांत भी मजबूत रहेंगे और मुंह से smell भी नहीं आएगा, तीनों काम हो जाएंगे इनके।
बिल्कुल, तो आपकी प्रॉपर जो मतलब कंप्लीट ओरल हाइजीन है उसके लिए नुस्खा doctor साहब ने बता दिया। हम आशा करते हैं कि आपकी समस्या बहुत जल्द दूर हो जाएगी। doctor साहब, हम अगर टंग की बात करें, अगर हम जीभ की बात करें तो अक्सर हम देखते हैं कि टंग के ऊपर एक वाइट येलोइश सी लेयर बन जाती है और उसके बाद हमारे मुंह से बहुत ज़्यादा smell सी आने लगती है। ऐसा क्यों होता है?
ऐसा देखिए जी मैंने बताया कॉन्स्टिपेशन के कारण तो बीच में मोटी पे लेयर बन जाती है येलो कलर की जो टंग के बीच में बनती है।
राइट, राइट।
जो कॉन्स्टिपेशन होता है, बड़ी आंत में मल जमता है तो उसके कारण होती है।
हम्म।
और अगर एक किनारे पे काली लेयर और जम जाती है तो वो हमारे लिवर को इंडिकेट करती है कि हमारे लिवर में प्रॉब्लम आ गई है राइट साइड। तो लिवर में या तो सिरोसिस हो गया है या लिवर इन्फेक्शन हो गया है या लिवर बढ़ गया है, वो इसको इंडिकेट करता है। उसमें भूख भी मर जाती है। तो जीभ जो इंडिकेट करती है हमारे डाइजेशन सिस्टम को इंडिकेट करती है, उसमें
हम्म, हम्म, हम्म। तो मतलब ऐसे में एक healthy diet, एक न्यूट्रिशियस diet जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है, बहुत ज़्यादा अहम हो जाती है।
बहुत
अजय से बात करते हैं। जी अजय जी, कहें।
जी doctor साहब मेरे मतलब मसूड़ों में दर्द तो नहीं है कुछ भी नहीं है लेकिन जो दाढ़ होती है अंदर से खोखली होती जा रही है और अपने आप झड़ जाती हैं।
जी, दाढ़ खोखली होती जा रही हैं और अपने आप गिर जाती हैं। मुझे लगता है कैविटी की शिकायत है यहाँ पे।
कैविटी बन गई है, कैल्शियम की कमी हो गई है। इनको पहली बात तो टमाटर लें, टमाटर का रस चार चम्मच एक गिलास पानी में डालें और उससे गरारे करें तो और टमाटर सूप पिएं भी, उससे vitamin c और कैल्शियम दोनों चीज़ की पूर्ति होगी, जो कैविटी बनना बंद हो जाएंगी।
जी। जी। हम्म, हम्म। जी।
दूसरा मैंने बताया था सीपी को पीस के उसकी राख बना लें और उसको बहुत माइक्रोनाइज पीस लें और उसमें सरसों का तेल मिला के दिन में चार तीन बार, कम से कम तीन बार मसूड़ों की और दांतों की मसाज करें, मालिश करें और गर्म पानी से दस मिनट बाद कुल्ला कर लें, यानी मंजन करने के बाद दस मिनट बाद कुल्ला करें, तुरंत ना करें।
जी।
और देखें ये दस पंद्रह दिन में इनके दांतें जो गिर रहे हैं वो भी ठीक हो जाएंगे, हिल रहे हैं वो ठीक हो जाएंगे और जो स्पोर बनना शुरू हो गए हैं यानी इनेमल ख़त्म होना शुरू हो गया, इनेमल दोबारा बन, बन, बनने लगेगा और ये डिक्रीज रुक जाएगा इनका।
और doctor साहब, आपका जो Positive नोट हर नुस्खे के साथ रहता है ना, उससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। एक और कॉलर हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं।
Thank you.
जी बताएं।
आ, लगता है कि हमारा संपर्क यहाँ पर टूट गया है। कैविटी की जैसा भी हमारे कॉलर ने पूछा, अक्सर हम देखते हैं कि अगर कैविटी आ जाती है तो हम उसकी फिलिंग करवा लेते हैं और उसके बाद फिर कुछ टाइम के बाद हमें प्रॉब्लम फिर से शुरू हो जाती है।
हाँ।
तो आप फिलिंग को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
फिलिंग का मतलब होता है कि हम आर्टिफिशियल कैल्शियम रख देते हैं उसके ऊपर, किसी भी पेस्ट उसमें चिपका कर चिपका देते हैं, लेकिन उसका डिके तो नहीं रोक पाते, वो उतने स्पेस में ठंडा पानी लगना बंद हो जाता है।
जी, जी। जी।
लेकिन अगर हम healthy diet नहीं ले रहे हैं, कैल्शियम नहीं ले रहे हैं, vitamin c नहीं ले रहे हैं, मिनरल्स नहीं ले रहे हैं, तो डिके दूसरी जगह शुरू हो जाता है। या हम उनका प्रॉपर सफाई नहीं कर रहे हैं तो फिर उसमें काले निशान पड़ने शुरू हो जाते हैं दांत में और कैविटी बनने शुरू हो जाती है।
जी।
तो हमारा प्रॉपर जो होता है कि हम एक healthy diet लें, प्रॉपर सफाई रखें और ये ध्यान रखें कि हमारे शरीर में किस तत्व की कमी से क्या चीज़ हो रही है।
हम्म, हम्म।
यानी अगर हम vitamin c ले रहे हैं, मसूड़े फूल रहे हैं या दांतों में डिके शुरू हो गया तो कैल्शियम की कमी है, मिनरल्स की कमी है, तो हमें diet में भी ध्यान रखना चाहिए।
हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल, तो मतलब वक्त या इलाज करवाने से अच्छा है कि हम उस प्रॉब्लम को जड़ से ही ख़त्म कर दें।
क्या परमानेंट ना ख़त्म करें।
हमारे साथ एक कॉलर फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, मिस्टर वाजपेयी हैं, सवाल पूछिए।
doctor साहब मेरे को अल्सर की शिकायत है दो तीन दिन दर्द भी हो रहा है और मुझे लूज मोशन होने का अक्सर शिकायत रहती है। इस पर दवाई
बिल्कुल बिल्कुल, आपकी एज जान सकते हैं मिस्टर वाजपेयी?
जी सिक्सटी थ्री।
63 एज है, अल्सर की शिकायत है और पेट भी गड़बड़ रहता है।
अल्सर की शिकायत, पेट गड़बड़ है, पेट गड़बड़ के लिए 50 परसेंट सलाद और फल खाएं भोजन में, पहली बात।
जी।
दूसरी बात, तला भुना भोजन, मसाले ही बंद कर दें।
हम्म, हम्म।
तीसरा, अल्सर के लिए इनका अल्सर चाहे 10 साल पुराना हो, ये 10 10 या 15 दिन में ठीक हो जाएगा। अपने ब्लड प्रेशर को चेक कराएं, बराबर ब्लड प्रेशर हाई नहीं होना चाहिए। और पत्ता गोभी का रस निकालें, इन पत्ता गोभी के पत्तों को धो लें गर्म पानी से, फिर उसका रस निकालें आधा कप, उसमें दो चम्मच शहद मिलाएं और एक गिलास पानी मिलाएं और खाली पेट पी जाएं।
जी। हम्म, हम्म।
ये एक दिन में एक डोज होगी। ब्लड प्रेशर है तो एक दिन छोड़ कर एक दिन होगी। छः या सात दिन ये डोज ले लेंगे तो ये इनका अल्सर कितना ही पुराना अल्सर है बिल्कुल ठीक हो जाएगा, पक्का।
बिल्कुल, एक और कॉलर हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। जी मुन्ना बताएं।
हाँ जी सर, ऐसा है कि हमारे दांतों से खून निकलता है।
आपके दांतों मसूड़ों से खून निकलता है।
हाँ जी।
जी, और आपकी एज जान सकते हैं मुन्ना जी?
जी बाईस साल है।
आपने किसी doctor को दिखाया?
जी नहीं, अभी तक तो नहीं दिखाया हूँ।
तो क्या मसूड़ों में दर्द भी होता है जब खून निकलता है तो?
खाली खून निकलता है दो बार तीन बार, उसके बाद फिर साफ आने लगता है।
नहीं, दर्द होता है कि नहीं होता?
दर्द नहीं होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं।
दर्द नहीं होता है। आ, क्या कहना चाहेंगे doctor साहब?
तो ये जो खून निकलता है तो इसके लिए एक फार्मूला बनाएंगे।
हम्म,
पांच पत्ते अमरूद के लेंगे, दो लौंग डालेंगे और इसमें पाँच ग्राम अजवाइन, इन सबको पानी में बॉईल कर लेंगे एक लीटर पानी में।
जी।
और जब ये बॉईल हो जाएगा तो उसको छान के पानी को रख लेंगे। उस पानी से दिन में तीन बार गरारे करेंगे तो इनका जो मुंह की जितनी भी समस्याएं वो सब ठीक होंगी। दूसरा हल्दी लेंगे, हल्दी पिसी हुई हल्दी पाउडर बिल्कुल माइक्रोनाइज, दरदरा नहीं होना चाहिए। और हल्दी को लेकर के उसमें ज़रा सा सरसों का तेल मिला के और दिन में दो बार मसाज करेंगे मसूड़ों की और मुंह की, मतलब दांतों की, तो इनकी दांतों की समस्या जो भी है सब ठीक हो जाएगी।
जी, जी। बिल्कुल, और भी दांतों की समस्या हम सॉल्व करेंगे doctor साहब, और लोगों को भी नुस्खे हम यहाँ पर बताएंगे और जो समस्याएं रह गई हैं उनको लेकर भी हम नुस्खे बताएंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर रुकेंगे, लेंगे एक बहुत ही छोटा सा ब्रेक। doctor साहब ब्रेक से लौटे हैं, उमा जी हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी उमा जी कहें।
doctor साहब नमस्कार।
नमस्कार।
सर मेरे को ये पूछना था कि अधिकतर दांत जो है शेड वो हो जाता है, पीला शेड हो जाता है, तो उसमें क्या है जो थोड़ी वाइटनिंग दिखे? क्योंकि वो ब्लीचिंग वगैरह तो करवाते हैं जैसे, लेकिन उसका रिजल्ट वही होता है, पाँच छः महीने का रहता है, फिर दोबारा से वैसे ही हो जाते हैं। तो कोई ऐसा आयुर्वेदिक
बिल्कुल, टेम्पररी टेम्पररी रिजल्ट्स होते हैं अगर आप कॉस्मेटिक्स के लिए जाते हैं, अगर आप ब्लीचिंग करवाते हैं या क्लीनिंग करवाते हैं, तो दांतों को किस तरह से सफ़ेद बनाया जा सकता है अगर येलो टोन है तो?
अच्छा। देखिए येलो टोन है तो फिर पहली बात तो येलो टोन किस कारण से है, ये कोई मतलब पेट की खराबी के कारण हुई है या किसी दवाई की रिएक्शन के कारण हुई है। जो दवाई का रिएक्शन के कारण हुई है तो उसमें तो बड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन जो पेट के कारण से हुई है तो हम पेट को सफाई साफ़ रख सकते हैं, उसके लिए healthy diet लें, फल सब्जी खाएं।
जी। बिल्कुल doctor साहब, आपने स्टार्टिंग में ही कहा था कि हमें मतलब दांतों की अगर सफाई करनी है तो हमें अंदर से सफाई करनी होगी अपनी, और मैंने आपको शायद उस वक्त रोक दिया था।
और
अब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि diet में वो कौन सी चीज़ें हैं जो आप शामिल कर सकते हैं?
diet में एक तो हम फल सब्जी खाएंगे तो जितने भी सिट्रस फल हैं, जैसे चकोतरा है, संतरा है, नींबू है, मौसमी है, इस तरह के फल जो होते हैं ये फल हमारे लिए बहुत लाभदायक हैं, दांतों के लिए, मसूड़ों के लिए और पेट की सफाई के लिए भी, क्योंकि ये सब एल्कलाइन फूड में गिने जाते हैं।
जी।
दूसरा, दांतों में जो शाइनिंग नहीं आ रही है, वाइट नहीं हो पा रहे हैं, तो इन इसके लिए एक मंजन बनाते हैं दांतों का, जो आयुर्वेद में बनता है, उसको बोलते हैं त्रिफला त्रिकुटा तूतिया पांचों लवंग पतंग दंत वज्र सम होते हैं माजू फल के संग। यानी ये सब चीज़ें पड़ती हैं उसमें, पांचों नमक, त्रिफला पड़ता है, त्रिकुट पड़ता है और पांचों नमक, इस तरह का मिक्स करके मंजन बनाया जाता है।
हम्म, हम्म।
उस मंजन से रात को सोते समय मंजन करें और मंजन करके और गर्म पानी से दस मिनट बाद कुल्ला कर दें तो दांतों में शाइनिंग वही बनी आती है जैसा ओरिजिनल होती है।
जी। हम्म, हम्म।
ये तो वाइटनेस तो नहीं कहते क्योंकि हर दांत का कलर अलग होता है, पेशेंट मतलब वेरी करता है, मैन टू मैन वेरी करता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जो अपना ओरिजिनल कलर होता है वो बना रहता है, मसूड़ों की कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है, दांतों में किस तरह का इन्फेक्शन का डर नहीं रहता है।
बिल्कुल, तो ओरल की care हो जाती है, मतलब oral care हो जाती है यहाँ पर।
oral care हो जाती है।
अ, doctor साहब एक एसएमएस आया है, अलका का एसएमएस है, इनकी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो ये जानना चाहती हैं कि किस तरह से इम्प्रूव कर सकती हैं स्किन को।
देखिए स्किन के लिए दो चीज़ करेंगे। एक तो चेहरे पे एक बार सुबह नहाने से घंटे भर पहले गुलाब जल गुलाब जल, नींबू का रस और ग्लिसरीन, तीनों बराबर बराबर मात्रा में मिला लेंगे और ये लगा लेंगे नहाने से एक घंटे पहले।
हम्म, हम्म। जी।
दूसरा, रात को सोते समय एलोवेरा की क्रीम लेंगे, जो पत्तों से क्रीम निकाली जाती है वो क्रीम लेंगे और बादाम का तेल 100 ग्राम क्रीम में पचास दस ग्राम बादाम का तेल मिला के उसको फेंट लेंगे जब तक तो वो वाइट ना हो जाए और उसको रात को लगा के सोएंगे तो इनका स्किन एनरिच हो जाएगी, हो जाएगी।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी। तो इनको ऐसे में फ़ायदा होगा और इनकी स्किन जो है, है एनरिच हो जाएगी, healthy हो जाएगी। इसी के साथ डालते हैं, डालते हैं एक नज़र, doctor साहब आपसे बात करेंगे, लेकिन फिलहाल डालते हैं एक नज़र कुछ खास tips पर।
और फिर एक एक
दिन में दो बार ब्रश करें। हर तीन महीने में टूथब्रश जरूर बदलें। मीठा खाने के बाद दांतों को साफ करें। अच्छी क्वालिटी का टूथपेस्ट इस्तेमाल करें। दांतों के साथ जीभ की सफाई का भी रखें खास ख्याल।
तो ये थी कुछ ख़ास tips और doctor साहब आप कुछ बोल रहे थे और हम अ, tips की तरफ बढ़ गए।
हाँ।
अ, क्या कहना चाह रहे थे आप?
तो उसमें स्किन के लिए, ग्लो के लिए मैंने बताया था दो फार्मूले, ये तो करेंगे करेंगे।
जी, जी। जी।
उसके लिए एक तो पेट साफ रखेंगे, पेट पर ठंडे पानी की पट्टी रखेंगे और अपनी सोच को Positive रखेंगे।
हम्म, हम्म।
जब तक हम Positive सोच नहीं रखेंगे, हम अपना चेहरा खिला हुआ अपने आप नज़र नहीं आएगा जब तक हमारी सोच Positive नहीं होगी। तो हमने Positive रखना बहुत ज़रूरी है,
बिल्कुल, सोच Positive हर चीज़ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। और जैसा कि आपने कहा कि ओरल हाइजीन, जैसा कि आज हमने ओरल care की बात की, तो ऐसे में एक healthy diet बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। vitamin c जो है उसका इंटेक बढ़ाना चाहिए, एक healthy diet मेंटेन करनी चाहिए, अपनी दांतों की साफ सफाई करनी चाहिए और एक healthy लाइफस्टाइल को अपनी ज़िंदगी का, का हिस्सा बनाना चाहिए।
पढ़ाना चाहिए, हिस्सा बनाना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया doctor साहब स्टूडियो में आने के लिए।
वेलकम.